जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि लुओ फैंग कोइजन के साथ स्लेव मार्केट में जाता है। स्लेव मार्केट में जाकर जब वो देखता है कि यहाँ पर इतने ज़्यादा हाई लेवल के वॉरियर्स एज अ स्लेव बिक रहे हैं, तो ये देखकर फैंग तो बहुत ही ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है और सोचता है कि अगर यूनिवर्स लेवल का वॉरियर भी स्लेव बन सकता है तो फिर तो हमारी अर्थ को स्ट्रॉन्ग होना ही होगा और मुझे भी और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना होगा। ये सोचते हुए फैंग वहाँ से आगे बढ़ जाता है और उसी के साथ साथ कोइजन और बबाता और बाकी सब भी उसके पीछे पीछे जाने लगते हैं। अब इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि वो सभी लोग स्लेव मार्केट में और भी अंदर जा रहे होते हैं। चलते हुए रास्ते में वो देखते हैं कि वहाँ पर बहुत सारे दूसरे प्लेनेट से आए हुए लोग यहाँ पर स्लेव मार्केट से स्लेव्स को बाय कर रहे होते हैं और वहाँ पर मौजूद सेलर्स उन स्लेव्स को सेल करके काफी खुश हो रहे होते हैं। उनको देखते हुए कोइजन कहता है, लुओ फैंग तुम्हें ये स्लेव मार्केट कैसी लगी? अब इससे पहले कि लुओ फैंग उसकी इस बात का आंसर कर पाता, तभी कोइजन की नजर पड़ती है शाशा जैसे दिखने वाले और स्लेव्स पर। उन्हें देखते हुए वो कहता है, शाशा वो देखो, वो सभी तुम्हारे क्लैन के लोग हैं, राइट? शाशा उन सबको देखते हुए कहती है, जी हाँ, आपने बिल्कुल सही कहा। शाशा के क्लैन मेंबर्स में से एक मेंबर शाशा को देख लेती है तो कोइजन उससे पूछता है, शाशा क्या तुम एक दूसरे को जानते हो? जिस पर शाशा कहती है, जी हाँ मास्टर, हम एक दूसरे को जानते हैं। और फिर वो कोइजन के सामने आकर उससे परमिशन मांगती है कि मैं अपने फ्रेंड से मिलने के लिए जा सकती हूँ। जिस पर कोइजन भी कहता है, हाँ हाँ जाओ, जल्दी आ जाना। जिस पर शाशा भी जल्दी से भागते हुए अपनी दोस्त के पास जाती है और उससे मिलती है। यहाँ पर ये एक दूसरे से काफी समय के बाद मिल रही होती है, इसलिए एक दूसरे से मिलकर खुश होती है। अब लुओ फैंग और कोइजन वहां पर मौजूद दूसरे सेलर्स को देख रहे होते हैं कि वो स्लेव्स को बेचकर कितने ज्यादा खुश हो रहे होते हैं, इतने ज्यादा खुश होते हैं कि वो वहां पर डांस कर रहे होते हैं। तभी कोइजन भी शाशा के पास आ जाता है तो शाशा कोइजन को बताती है कि जब से हमारा होम प्लेनेट डिस्ट्रॉयड हो गया तब से हमारा मिंग भी क्लैन कम्प्लीटली स्लेव क्लैन बन गया है और अब तब से लेके आज तक हमारे क्लैन के जितने भी बच्चे होते हैं वो सभी के सभी जनरेशन बाय जनरेशन स्लेव ही बनते जा रहे हैं और ये लोग उन्हें कॉन्टिन्यूसली यहाँ पर एज अ स्लेव्स के तौर पर बेच रहे हैं। हम सभी लोग सेम ग्रुप से आते हैं जब यहाँ पर स्लेव्स को ट्रेडर्स के थ्रू बेचा जाता है। शाशा की ये बात सुनकर वो सभी लोग फिर से स्लेव मार्केट में आगे बढ़ने लगते हैं। तभी फैंग देखता है कि वो सभी ट्रेडर्स जो भी स्लेव्स को बेच रहे हैं वो बहुत ही ज्यादा खुश हो रहे होते हैं और उनके कस्टमर्स भी उनसे खुश होते हैं। उन सभी को देखते हुए फैंग कहता है, स्लेव्स की ब्रीडिंग के लिए एक स्पेशल प्लेनेट कैसे हो सकता है? ये तो बिल्कुल ऐसे ही है जैसे फसल को ग्रुप बाय ग्रुप बेचा जाता है। यहाँ पर ये लोग स्लेव्स को बिल्कुल फसल की तरह बेच रहे हैं। जिस पर कोइजन उसे कहता है, स्लेव ट्रेडिंग एक प्रॉफिटेबल फील्ड है। इंसानों में वीक क्लैन के लिए एक प्लेनेट लेवल के वॉरियर को बर्थ देना भी मुश्किल है। इसी वजह से इन्हें स्लेव्स बनाना नेचुरल है क्योंकि वो लोग पावरफुल नहीं बन सकते, इसीलिए उन्हें एज अ स्लेव्स बेचा जाता है और ये ट्रेडर्स उनसे प्रॉफिट कमाते हैं। कोइजन और लुओ फैंग यहाँ पर बातें कर रहे होते हैं कि तभी शाशा के क्लैन को बेचने वाली ट्रेडर वहां पर आ जाती है और वो उन सभी को डराते हुए बॉक्स में कैद करने लगती है और साथ ही साथ उन्हें हंटर से मार भी रही होती है। अपने क्लैन मेंबर्स को इस तरह से मार खाते हुए देखकर शाशा तो वहां पर काफी रो रही होती है। शाशा को रोते हुए देखकर कोइजन उससे कहता है, अब इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, तुम्हारे क्लैन के ये मेंबर्स पहले ही एज अ स्लेव्स खरीदे जा चुके हैं, किसी ने इनसे कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है और अब वो कॉन्ट्रैक्ट तोड़ा नहीं जा सकता, यानी कि मैं इन्हें खरीद नहीं सकता। यही यहाँ का रूल है, जब एक बार कोई इन स्लेव्स को ले लेता है तो फिर कोई और उन्हें खरीद नहीं सकता। शाशा के क्लैन के ऊपर इस तरह से जुल्म होता हुआ देखकर फैंग को काफी गुस्सा आ रहा होता है और वो अपना पंच बनाते हुए कहता है, हमारी अर्थ की लोकेशन अभी भी छुपी हुई है और अब तक वहां पर डेवलप हो पाना हमारे लिए वाकई ही बहुत खुशकिस्मती की बात है। अब फाइनली मैं लीडर होंग की बात को समझ पा रहा हूँ कि आखिर वो अर्थ के लोगों के लिए इतने ज्यादा परेशान क्यों होते थे कि कभी ना कभी तो अर्थ के लोगों को स्लेव बना लिया जाएगा। उनकी ये परेशानी बिल्कुल सही थी। एक बार अगर इस यूनिवर्स में हमारी अर्थ एक्सपोज्ड हो गई तो उसके बाद हम यकीनी तौर पर डिस्ट्रॉयड हो जाएंगे। बिल्कुल इसी तरह जैसे अभी शाशा के क्लैन के साथ हो रहा है, हम इंसानों को भी स्लेव बना लिया जाएगा और फिर हम पर जुल्म ढाए जाएंगे। नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। ये सब सोचने के बाद लुओ फैंग कोइजन से कहता है, ब्रदर कोइजन, मेरे पास अभी भी कुछ मैटर्स हैं जिनके लिए मुझे जाना होगा, तो क्यों ना हम यहाँ से अलग अलग हो जाएं। जिस पर कोइजन उसे कहता है, ठीक है लुओ फैंग, अगर कोई भी मसला हो तो तुम मुझे वर्चुअल यूनिवर्स के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हो, मैं तुम्हारी हेल्प करने के लिए आ जाऊंगा। लुओ फैंग उसे ओके बोल के वहां से चला जाता है और चलते हुए रास्ते में सोचता है कि अर्थ को स्ट्रॉन्ग होना ही होगा और मेरे लिए भी बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनना जरूरी है। किसी भी उभरते हुए क्लैन को एक हीरो की जरूरत होती है आगे बढ़ने के लिए। तो क्या हुआ अगर हमारी अर्थ के पास पहले कोई स्ट्रॉन्गेस्ट पर्सन नहीं है, मैं वो पर्सन बन के दिखाऊंगा और अपने प्लेनेट को और खुद को बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनाऊंगा। ये कहते हुए फैंग वहां पर एक जगह पर रुक जाता है और काफी देर तक कुछ सोचता रहता है। यूं ही काफी देर तक कुछ सोचते रहने के बाद वो बुबाता से कहता है, जितनी जल्दी पॉसिबल हो सके मुझे अपनी एबिलिटीज को और भी ज्यादा बेहतर बनाना है। ऐसा करने के लिए मुझे पैसों की जरूरत है, बहुत सारे पैसों की जरूरत है। फैंग की ये बात सुनकर बुबाता लुओ फैंग के पास आ जाती है और उसके काफी ज्यादा करीब आकर कहती है, तुम्हारे पास स्ट्रॉन्गेस्ट इमोर्टल की बॉडी है और साथ ही साथ वो रेड कॉपर अलॉय फ्रेगमेंट है जो कि वो छोटा रेड फ्लाइंग नाइफ है। इसी के साथ साथ तुम्हारे पास माउंटेन एक्स ट्वेंटी वन स्पेसक्राफ्ट भी है। ये सब बहुत वैल्यूएबल ट्रेजर्स हैं। अगर इन्हें यहाँ पर बेचने के लिए बाहर निकाला जाए तो ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे कि तुम अपनी मौत को तलाश कर रहे हो, यानी कि तुम इन सभी चीजों को यहाँ पर नहीं बेच सकते। सिर्फ यही चीजें हैं जिन्हें तुम पैसे के बदले में एक्सचेंज कर सकते हो, तुम्हारी हेवनली फॉरबिडन शटल और कटिंग ब्लेड डिस्क वेपन, लेकिन इन्हें तुम रेगुलर बेस पे यूज करते हो। बबाता की ये बात सुनकर फैंग उसे कहता है कि हेवनली फॉरबिडन शटल मेरा स्पिरिचुअल वेपन है जिसे मैं यूजुअली यूज करता हूँ, और कटिंग ब्लेड डिस्क इसे तो मुझे कभी कभार ही यूज करना पड़ता है, तो इसलिए मैं अपने इस कटिंग ब्लेड डिस्क को बेचूंगा। ये कहते हुए फैंग काफी उदास भी होता है और फिर वो बबाता से कहता है, बबाता क्या तुम्हें पता है कि इसे यहाँ पर बेचने के लिए बेहतरीन जगह कौन सी है? फैंग की ये बात सुनकर बबाता कुछ सोचने लगती है और फिर कहती है, आओ मेरे पीछे, मैं तुम्हें दिखाती हूँ। वो दोनों चलते हुए वहाँ पर एक एंटीक शॉप पर आ जाते हैं। वहाँ पर आकर वो देखते हैं कि यहाँ पर तो पहले ही काफी सारे हाई लेवल के वेपन्स पड़े हुए हैं।
फैंग वहां पर उन सभी वेपन्स को देख रहा होता है कि तभी बबाता उसे बताती है, इस एंटीक शॉप मर्चेंडाइज का सोर्स दूसरे स्पिरिचुअल वेपन्स शॉप्स की तरह नहीं है, सो इसी वजह से तुम यहाँ पर अपने वेपन की ज्यादा से ज्यादा प्राइस सेट कर सकते हो। लेकिन लुओ फैंग, गोल्डन हॉर्न बहमूत तुम्हारी स्ट्रॉन्गेस्ट कॉम्बैट पावर है, कहीं तुम उसके लिए तो अपने कटिंग ब्लेड डिस्क को बेचकर ट्रेनिंग रिसोर्सेज खरीदने के बारे में तो नहीं सोच रहे? अगर तुम ऐसा करोगे तो इससे गोल्डन हॉर्न बहमूत को शॉर्ट टाइम में स्ट्रॉन्ग बनाना पॉसिबल नहीं है, तो इसलिए तुम्हें ये करने की जरूरत नहीं है। जिस पर लुओ फैंग उसे कहता है, नहीं बबाता, मैं इस वेपन को बेचकर इससे जितने भी पैसे मिलेंगे उससे अपने ह्यूमन क्लोन को और भी ज्यादा पावरफुल बनाऊंगा ताकि वो स्टार लेवल तक पहुंच जाए, और जब मेरी ये बॉडी स्टार लेवल तक पहुंच जाएगी तो उसके बाद मैं bank of the Milky Way universe में जाऊंगा और मास्टर की तरफ से छोड़े गए पहले अकाउंट को इनहेरिट करूंगा। फैंग का ये प्लान सुनकर बबाता खुश हो जाती है और कहती है, ओ अच्छा, तो तुम ये सोच रहे हो, तुम गोल्डन हॉर्न बहमूद को मास्टर के पैसों को यूज करते हुए स्ट्रॉन्ग बनाने की प्लानिंग कर रहे हो। अरे वाह, तुम तो बड़े स्मार्ट हो। बबाता भी फैंग के साथ यहाँ पर बातें कर रही होती है कि तभी वहाँ पर एंटीक शॉप का सेलर आ जाता है और फैंग को ग्रीट करते हुए कहता है, क्या कोई ऐसी चीज है जिसमें मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ? जिस पर फैंग उसे अपने कटिंग ब्लेड डिस्क के बारे में बताता है, जिसके बारे में सुनकर वो सेलर फैंग को एक सीक्रेट रूम में ले जाता है और वहां पर ले जाने के बाद ये दोनों डील करने लगते हैं। उस वेपन को देखकर वो सेलर अच्छे से उसे चेक करता है कि क्या ये वाकई में ही रियल है। उस वेपन को अच्छे से वेरीफाई कर लेने के बाद वो कहता है, आपका ये वेपन सच में काफी पावरफुल है, इसकी क्वालिटी परफेक्ट है, जिसकी वजह से मैं आपको इसके 18 बिलियन दूंगा, क्या आप इसे मुझे बेचना चाहेंगे? जिस पर फैंग उसे कहता है, जी हाँ। अब यहाँ पर इन दोनों के दरमियान में डील हो जाती है और डील के अकॉर्डिंग वो सेलर फैंग के लिए पैसों का इंतजाम कर देता है और फिर फैंग को वो पैसे देते हुए कहता है, मास्टर ये आपका bank of the Milky Way universe card है जिसके अंदर मैंने 18 बिलियन हीलियम कॉइन्स ट्रांसफर कर दिए हैं और इसी के साथ साथ ये है हमारा मेंबरशिप कार्ड। अगर आप हमसे कोई भी चीज़ बाय करेंगे तो हम आपको 1.2% डिस्काउंट देंगे। इसे यूज करते हुए आप कभी भी यहाँ से कुछ भी बाय कर सकते हैं। उन दोनों कार्ड्स को देखते हुए बबाता कहती है, 18 बिलियन हीलियम कॉइन्स, लुओ फैंग ये तुम्हारे लिए बड़ी अमाउंट है। ये कहते हुए वो फैंग के पास चली जाती है और कहती है, तुम इन पैसों को कैसे खर्च करना चाहोगे? फैंग उन दोनों कार्ड्स को अपनी स्पिरिचुअल पावर को यूज करते हुए अपने सामने ले आता है और उन्हें देखते हुए कहता है, अब मेरा पहला स्टेप होगा मेरे ह्यूमन क्लोन की फिजिकल कंडीशन को इम्प्रूव करना। ये सोचने के बाद वो बबाता से पूछता है, क्या यहाँ पर कोई ऐसी वैल्यूएबल आइटम्स हैं जो मेरी बॉडी को बेहतर तौर पर स्ट्रेंथन कर सकती है? तो वो बाता उसे बताती है, फिलहाल यहाँ पर सबसे बेहतर है बीबो मैरो, मैंने पहले ही स्कैन करके देखा है, इस एंटीक स्टोर में वो है। जिस पर फैंग उसे कहता है ठीक है, और फिर वो सेलर से बीबो मैरो के बारे में पूछता है तो सेलर उसे सारी इन्फॉर्मेशन बताता है कि बीबो मैरो का एक ग्राम 9000 हीलियम कॉइन्स का है। और फिर फैंग यहाँ पर उस सेलर से कहता है कि मुझे ये बीबो मैरो 3 केजी चाहिए, जिस पर वो सेलर कहता है जी हाँ आपको ये मिल जाएगा, और इस 3 केजी बीबो मैरो की टोटल प्राइस है 270 मिलियन हीलियम कॉइन। तो फैंग उन्हें कहता है ठीक है, और फिर वो यहाँ पर उनके पैसे पे कर देता है। पेमेंट होते साथ ही फैंग के सामने बीबो मैरो आ जाती है। उसे देखते हुए फैंग कहता है अब इसे यूज करते हुए मैं अपनी फिजिक को इन्हेंस कर सकता हूँ, जिससे मैं प्लेनेट लेवल के सेवन लेवल तक पहुंच जाऊंगा और इसी के साथ साथ मेरी spiritual power star level one तक पहुंच जाएगी। इसके बाद जो बीबो मैरो बाकी बचेगी मैं उसे फर्स्ट ब्रदर और सेकंड ब्रदर को दे दूंगा, जिससे उन्हें भी उनकी कल्टीवेशन बढ़ाने में मदद मिलेगी। और अब इसके बाद बारी है सेकंड स्टेप की। सेकंड स्टेप में मुझे अपनी अर्थ की एबिलिटीज को बढ़ाना है। ऐसा करने के लिए मुझे स्ट्रॉन्गर गार्ड्स की जरूरत होगी अर्थ को प्रोटेक्ट करने के लिए। ये सोचते हुए फैंग फिर से स्लेव मार्केट में आ जाता है और स्लेव मार्केट में आकर वहां पर स्लेव्स को देख रहा होता है। तो एक सेलर फैंग को देखकर भागकर उसके पास आता है और कहता है, सर मैं आपकी क्या हेल्प कर सकता हूँ? जिस पर फैंग उसे कहता है कि मुझे स्टार लेवल स्लेव की जरूरत है। फैंग की ये बात सुनकर वो ट्रेडर काफी ज्यादा शौक हो जाता है और वहां पर मौजूद जितने भी कस्टमर्स थे उन्हीं के साथ साथ जितने और भी ट्रेडर्स होते हैं जिन्होंने फैंग की बात सुनी थी वो सब भी फैंग की तरफ हैरानी के साथ देखने लगते हैं। कुछ लोग तो वहां पर काफी ज्यादा चौंक जाते हैं। वो ट्रेडर खुद को संभालते हुए कहता है, जी जी प्लीज सर आप मेरे साथ आइए, मैं आपको वहां पर ले चलता हूँ जहां से आप स्टार लेवल के स्लेव्स बाय कर सकते हैं। ये कहते हुए वो फैंग को अपने साथ एक सीक्रेट रूम में ले जाता है और इसी के साथ ये एपिसोड खत्म हो जाता है। तो देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड में कि क्या फैंग स्टार लेवल के वॉरियर्स को सच में बाय करेगा।